आज की वीडियों आप देखेंगे LED TV की जो मतरबोड होती है उसकी पाउर सप्लाई अगर सार्ट है तो उसे कैसे चेक करेंगे और कैसे उसे रिपेर करेंगे सबसे फहले मल्ٹीमीटर को continuity mode पे करने के बाद यहां पर देखें इसके source और drain और gate यानि तीनों पिन पे बारी बारी से आप देखेंगे देखेंगे सार्ट बताया तो यह हमारा मासपेट सार्ट है अब यहां कैपिस्टर होके है यहां पे एक रेजिस्टर्ट लगा हुआ यह देखें यह open है अब रेश्टन को इसे छोड़ देना है कि वो मासपेट को वहां से निकाल लेना है इसके जगे से इसे निकालने के बाद यहां पर एक माडूल लगाना है और माडूल कौन सा लगेगा उसका कनेक्शन कैसे होगा उसे हम देखेंगे तो देखते रहें पूरा कनेक्शन ठीक से देखेंगे इस माडूल में कुल फाइप वायर है जो कि यहां से स्टार्ड करेंगे स्टार्टिंग और फिड वेख टोईल वर्ट्सै और 18 वर्ट यानि 12 स bench टार वोल्ट ग्राउंड अंड ड्रेन अब यहाँ पर देखें, यह जो है, start-ing है, और feedback है, टोयलवोल्ट से ठारな ग्राउंड ड्रेन. अब यह ड्रेन वायर, जो की पीले color का वायर यहाँ पर निकला हुआ है, यहाँ से start करें, joint करना. तो सबसे पहले इसी को यहाँ पर joint करना है, यहां से मॉसटे को ओपिन किया है इसे पीले वाले वायर को द्यान से आप देखें यहां पर ही जोड़ना है यह मैं बहुत सलो में बना रहा हूं आपको आसानी हो आप फास्ट भी कर सकते हैं और दूसरा वाला वायर यहां पर यह ग्राउंड पर जूड़ेगा कैपिसिटर के फिर यहां पर तीसरा वायर यानि पीले वाले वायर के तरफ से यह आपजलरी डाइबोर्ट के कैथोर्ड पर और यह जो वायर है यहां इस अप्टो कपलर के पिन नमबर चार पर जूड़ेंगे यह यह पिन नमबर चार पर जूड़ेगा अब आता है यह पॉजिटिव यह इस कैपिस्टर का 300 वोल्ट पॉजिटिव जो की ब्लू कलर का होगा अब यह पांचों वायर हमारे हो गए अब यहां पर पीले वाले वायर को स्टार्ट करेंगे जोड़ना तो सबसे पहले आप ड्रेंड की वायर इसे जो है ड्रेंड वाले पॉइंट पर जोड़ेंगे थोड़ा सब जूम कर देते हैं आपको देखने में आसानी हो देखिए यह मॉस्पट जो कैपस्टर के बगल में लगा हुआ है यह जो चोपर टांसफार्मर है पीला वाला उसी के बगल में यहां पर देखेंगे यह जो ट्रेन वाला है वायर इसको इसी पॉइंट पर हम सोड़ कर देंगे अब यहां से एक यह वायर हो गया स्टार्टिंग अब इसके बाद करें हम नेक्स्ट हरा यह ब्लेक वाला वायर निगेटिब पर जोड़ देंगे कि यहें यह कैथरोड है और यहां पर इसे हंसे कर देंगे रेड कलर का वायर अभी हो गया। का अगजल्री वılar कनेक्षन अब यहां पे वाइट कलर वाला वायर जो है यह आपको आप्ड़ो कप्लर के पिन नंबर टब ना है यहाँ पर देखें यह बी लिखा हुआ मतलब हुआ फिडवेक फिडवेक हमारा यहाँ पे इस अप्टोकप्लर पर मिलता है जो कि इसी के द्वारा हमारा सेकेंडरी से प्राइमरी में बोल्टेज को स्थेंस कराया जाता है इसे हम पर नंबर पोर पर जोड़ देंगे अब इसके बाद लास्ट वाला वायर जो बचता है ब्लू कलर का इसे नीचे से थोड़ा सा ओपन कर लेंगे अब यहां पर देखें यह जो है ब्ल्यू अब यह प्लस की सप्लाई है जो कि 300 वोल्ट पोईस्टिब दिया जाता है जो कि में कैपिस्टर से आप जोड़ेंगे यह स्टार्टिंग बैंडिंग इसे कहा जाए रहा स्टार्टिंग सप्लाई स्टार्टिंग सप्लाई इसे दी जाएगी यहीं 300 वोल्ट प्लस से तो इसे हम कैपिस्टर के प्लस वाले पॉइंट पे जोइंट कर देंगे अब कनेक्शन पूरा हो गया अब दूसरी बात यहां पर देखें इसके फ्यूज को हमको चेक करना है कि फ्यूज हमारा सही है कि नहीं तो उसके लिए क्या करते हैं यहां से इसे पहले इस लाग को यानि निकाल लेंगे इसे ऐसे पुश करेंगे तो यह जो है इधर से ओपन हो जाएगा अब ओपन होने के बाद यहां पर आप कांटिनूटी इसके चेक कर सकते हैं इस फ्यूज के यानि यह फ्यूज है इसके पीछे यह और यह फ्यूज आप यहां पर कांटिनूटी अगर बताता है तो ओके है कि मुल्टिमेटर को कंट्रिनुटी मोड पर करें और करने के बाद देखें यह कि यानि यह ओके है मारा फ्यूज इमेंस हम सॉकेट से मेंस भी निकाल कर दिखा दे रहे हैं एक मिनट कि देखें यानि इसमें फ्यूज ब्रेक नहीं हुआ था ओपन नहीं हुआ था तो अब यहां हमारा जो है सारा कनेक्शन ओके हो गया अब इसे हम चेक करेंगे इसके लिए शकुट को से लगा देते हैं कि अब यहां में मारा बट हुए इसके बाद यहां पर इसे भी फिट कर लिए उसके बाद टीवी को अन करके आपको बोल्ट दिखाते हैं देखिए इसे डीसी बोल्ट के रेंज पर करके और यहां पर सबसे पहले टोईल बोल्ट चेक किया जाएगा सेकेंडरी में में मेंस कनेक्शन कर देते हैं आप सप्लाई देते हैं कि देखिए सप्लाई दे दिए और यहां पर देखें तोईल बोल्ट आ गया यानि हमारा सप्लाई कि अब नेक्स्ट हम टीवी को भी यान करकर देख लेंगे 226 पूल्ट यहां पर इन हो रहे हैं एसी और टीवी यहां पर देखें ओक्शन करने हैं और मैं थोड़ा इसे जानकिस तुलो बनाया हो जो कि आपको कनेक्शन करने में काफी आसान हो तो थैंक्यों दोस्तों आज कि वीडियो में बस्तों आई मिलते हैं नेक्स वीडियो में तो देखते रहिए